Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता रहा है और आगे भी आता रहेगा। ऐसा नहीं है कि हम अभी आपको फ्री दे रहे हैं और आगे चल के चार्ज कर दें, ऐसा कुछ नहीं। ना अभी आपसे कोई चार्ज लिया जा रहा है और ना ही आगे कुछ लिया जाएगा। इवन यहाँ पर आपको क-, ऐसा भी नहीं है कि आपको स्टार्टिंग में हम फ्री दें और बाद में आपसे बोलें कि आपको पेमेंट लेना है, देना पड़ेगा, कुछ भी नहीं। आप यहाँ पर बिल्कुल भी हमेशा फ्री वीडियोस देख सकते हैं। ये फ्री वीडियोस आपको यूट्यूब पे हमारा चैनल है उस पे देख सकते हैं, वेबसाइट पे देख सकते हैं, हमारा ऐप है वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इन सभी जगह आप कहीं पे भी देखेंगे सभी जगह आपको 100% फ्री वीडियो ही मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप हमारे ऐप और वेबसाइट पे आते हैं तो वहाँ पर आपको टोटली अरेंज वीडियोस मिलेंगे। अरेंज मीन्स ये होता है कि जैसे हम कोई बुक उठाते हैं तो उसमें चैप्टर वाइज दिया रहता है, चैप्टर में टॉपिक वाइज दिया रहता है, तो उसी तरीके से आपको यहाँ पर भी सभी कुछ अरेंज मिलेगा। आपके लिए सभी चैप्टर्स सीक्वेंस से लगे हुए हैं। हर चैप्टर के अंदर आपके सारे टॉपिक्स टोटली अरेंज हैं। इवन जितने भी पैटर्न्स हैं उनको भी आपके लिए अरेंज करके रखा गया है, ताकि आपको एक वीडियो देखने के बाद उसका कनेक्टिंग टॉपिक देखने या कनेक्टिंग पैटर्न देखने के लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं होना पड़े। सब आपके लिए टोटली वहाँ पर अरेंज मिलेगा। तो ये आपको बिल्कुल हमने इसलिए रखा है कि आपको बिल्कुल परेशानी नहीं हो, तो इसका आप बिल्कुल भी लाभ उठाइए और हमारे साथ जुड़े रहिए। आते हैं आज के वीडियो पे। आज का हमारा वीडियो है class 9 के course A की बुक है Kshitij भाग 1, उसके काव्य खंड अध्याय, काव्य खंड है उसका अध्याय संख्या है 11, ग्राम श्री। ये कविता लिखी है सुमित्रा नंदन पंत जी ने। तो यहाँ पर सबसे पहले हम समझते हैं, हमने इतना सारा बताया आपको, पहले हम क्लियर कर दें। class 9 में हमारे दो कोर्स चलते हैं, Course A और कोर्स बी। आपके पास कौन सा कोर्स है ये डिसाइड करने का काम आपका स्कूल करता है। वहाँ पर जो भी कोर्स चल रहा होगा आपको वो लेना होगा। अब अगर आपके पास Course A है तो आपके पास दो बुक होंगी, वो है Kshitij भाग 1 और कृतिका भाग 1। और अगर आपके पास कोर्स बी है तो आपके पास बुक रहेगी स्पर्श भाग 1 और संचयन भाग 1। तो इसको पहले आप अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि आप लोग के बहुत सारे कमेंट आते हैं कि मैम ये तो हमारे सिलेबस में है ही नहीं, ये हम 9th में हैं लेकिन ये हमारे, हमने नहीं पढ़ रहे हैं, हमारे सिलेबस में नहीं है। तो वो सिलेबस में ना होने का कारण ये है, आपके कोर्स अलग होते हैं, आपकी बुक्स अलग होती हैं। तो जैसे आज हमने आपको बताया कि हम Course A करा रहे हैं तो उसकी बुक है हमारी Kshitij भाग 1। ये हिंदी की हमारी प्रथम पुस्तिका है, जिसको हम यहाँ पर दो खंडों में विभक्त किया गया है, गद्य खंड और काव्य खंड। गद्य खंड में हमारे पास में जो आता है वो है कहानी, एकांकी, निबंध, यात्रा वृत्तांत, संस्मरण और भी बहुत कुछ। तो ये सभी हम पढ़ते हैं किसमें, गद्य खंड में। अब आते हैं काव्य खंड, जैसे कि हम बता रहे हैं। तो काव्य खंड में अभी तक हमने क्या किया है, हमने साखियाँ पढ़ी हैं, सबद पढ़े हैं, पद पढ़े हैं, वाख पढ़े हैं, सवैये पढ़े हैं और कविताएं पढ़ी हैं। तो इसी तरह इसमें गीत आते हैं, गज़ल आती हैं, हम्म, चौपाइयाँ आएंगी, दोहे आएंगे, तो बहुत कुछ ये सब चीज़ें आती हैं इसमें। तो आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं ये एक कविता है, ग्राम श्री। ग्राम श्री, ग्राम मतलब कि गांव, तो गांव के लिए ये डिवोटेड कविता है जिसे लिखा है सुमित्रा नंदन पंत जी ने। इस कविता को हमने पूरे लाइन वाइज लाइन व्याख्या पढ़ी है और साथ ही साथ हमने इसकी व्याख्या भी करी है। लाइन वाइज लाइन हमने अर्थ किया हुआ है, फिर उसकी व्याख्या को समझा है और उसके बाद हमने बुक के पीछे जो क्वेश्चंस हैं उनको भी किया है, यानी कि हमने डिटेल एक्सप्लेनेशन किया है, ncert सोल्यूशन किया हुआ है। उसके बाद हमने किया है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, यानी कि पूरे चैप्टर को हमने फिर से समझा है और कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस किए हैं जो हमारी ncert बुक से नहीं है मगर अलग से दिए हुए थे, उनको कंप्लीट किया। फिर उसके बाद हमने एमसीक्यूज किए इसी चैप्टर के, सारे एमसीक्यूज कंप्लीट हो गए हमारे। अब क्या बचा है, बात ये आती है कि अब क्या, अब हम लेकर आए हैं most important question. Most important question means ये कि ये जो आप अब करने जा रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये आपके सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं। क्या हैं? सब्जेक्टिव हैं, यानी कि आपके दो पैटर्न में क्वेश्चंस आते हैं, एक आते हैं ऑब्जेक्टिव, एक आते हैं सब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव में आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं, एक क्वेश्चन रहता है, चार ऑप्शंस होते हैं। तो इसका तो हमने आपको पूरे चैप्टर का कराया है। अब ये जो हम करा रहे हैं ये आपका क्वेश्चन रहेगा और इसका आंसर आपको डिटेल में करना होगा। हम्म, यहाँ पर आपको एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा ध्यान रखनी है कि ncert में जो हमने क्वेश्चंस किए हैं वो तो आपके हमने कर ही चुके हैं, ये हैं इसी चैप्टर के, लेकिन अभी तक हमने नहीं किए हैं और पिछले कुछ सालों में आपके एग्जाम्स में ये पूछे जाते रहे हैं, इसलिए इनको हम लेकर आए हैं। हम्म, अब आते हैं इसमें कि ये जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है ये आपके पेपर में दो तरीके से पूछे जाते हैं। पहला तो होता है आपका काव्यांश आधारित, चूंकि हम काव्य कर रहे हैं तो ये रहेगा काव्यांश आधारित प्रश्न। आपको कविता का एक अंश दे दिया जाएगा, फिर उस पर आधारित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। हम्म, दूसरा होता है संपूर्ण पाठ आधारित प्रश्न। अब संपूर्ण पाठ आधारित प्रश्न में क्या आता है, उसमें आपका कवि परिचय हो सकता है, आप कवि की काव्यगत विशेषताएं हो जाती हैं, पाठ में जितनी कविता है उसका अर्थ है, उसका आश्रय है, आपका क्या मत है, अगर कोई समस्या पर ये कविता है या किसी की प्रेरणा दे रहा है कुछ है, तो इस पे आपके मत भी कई तरीके से पूछे जा सकते हैं। तो दोनों ही तरीके से आज हम क्वेश्चन करने वाले हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने बताया कि हम काव्यांश आधारित प्रश्न करेंगे। यहाँ क्या दिया है, काव्यांशों पर आधारित प्रश्न उत्तर, अति लघु और लघु उत्तरीय। अब ये जो काव्यांश आधारित प्रश्न होते हैं ना, ये भी दो तरीके से पूछे जाते हैं, एक तो अति लघु रहते हैं, एक लघु। अच्छा, इसमें काव्यांश आधारित आपके एमसीक्यूज भी रहते हैं, तो वो हमने एमसीक्यूज वाले सेक्शन में आपको कराया है।
अभी जो अति लघु और लघु आते हैं, आप कैसे पहचानोगे कि ये अति लघु है कि लघु है, इसका उत्तर हमें कैसे लिखना है। जब हमारे सामने क्वेश्चन दिया जाता है तो उसमें मार्किंग दी रहती है, हर प्रश्न के आगे मार्किंग दी रहेगी कि एक प्रश्न आपका एक नंबर का है या दो नंबर का है। तो अगर एक नंबर का प्रश्न आ रहा है तो वो है आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न, उसका आंसर आपको 20 टू 25 वर्ड्स के बीच में देना होगा। और अगर वो दो नंबर का क्वेश्चन है तो वो है लघु उत्तरीय प्रश्न, और उसका उत्तर आपको कितने में देना होगा, 30 टू 35 वर्ड्स में। ठीक, क्लियर हो गया। मैं हर एक चीज आपको बारीकी से समझा रही हूँ कि जब क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आए तो आप बिल्कुल भी गड़बड़ाए नहीं। अब हम काव्यांश पढ़ेंगे, इसके अर्थ को समझेंगे और फिर इस पे आधारित प्रश्नों को देखेंगे। क्या है देखिए, फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली, लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली, तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर है रहा झलक, श्याममल भूतल पर झुका हुआ नभ का चिर निर्मल नील फलक। तो अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं, हमारे कवि ने जो है ना वो खेत देखे पूरे। अब वो खेत कैसे लग रहे हैं उन्होंने ये चीज बताई है। क्या कह रहे हैं, फैली खेतों में दूर तलक मखमल कोमल सी हरियाली, यानी कि जो वो खेत देख रहे हैं उसमें दूर तक जो है हरियाली फैली है। और वो हरियाली, अब मखमल का, मखमल का मतलब इन्होंने बताया है कि एक कपड़ा होता है जो बहुत ही सॉफ्ट होता है। अब यहाँ पर हरियाली को सॉफ्ट बताया गया है, मगर ये आपका स्पर्श बिंब ना होकर दृश्य बिंब है। कैसे आपको बताते हैं, क्योंकि हरियाली जो है वो हम अपने आंखों से महसूस कर रहे हैं, तो वो हमारी आंखों को बहुत सूदिंग लग रही है, बहुत ही सॉफ्टनेस दे रही है, इसलिए उसको मखमल की हरियाली बोला गया है। तो दूर तलक वो कोमल कोमल मखमल की हरियाली फैली है, यानी कि आंखों को बहुत ही प्यारी लग रही है। लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली। अब क्या हरियाली पूरे खेतों में फैली है, अब उस पर क्या है, सूर्य की किरणें पड़ रही हैं। दिया ना, लिपटी जिससे रवि की किरणें, रवि अर्थात सूर्य, सूर्य की रोशनी जब उससे पड़ रही है तो एक रिफ्लेक्शन पैदा होता है हरियाली में और उसमें। अगर आप देखो एकदम से तो हल्का सा एक उस हरियाली के ऊपर आपको एक हल्की सी जाली टाइप की दिखाई गई, कैसी चांदी की जाली, क्योंकि वो चमक इतनी तेज होती है कि वो वाइट हो जाती है। सूरज की किरणें गोल्डन होती हैं, लेकिन ये मॉर्निंग के टाइम होती है। जैसे जैसे दिन ढले, दिन बढ़ता जाता है तो वो धूप जो है तेजी पकड़ता है और वो क्या है, ब्राइटनेस को पैदा करता है। और वो ब्राइटनेस क्या है, हमारी आंखों में चमक लाती है, एक चमक पैदा होती है ना। आप, आप अगर एनवायरनमेंट पे देखोगे तो एक चमक आपको दिखाई देगी एकदम सूरज की। तो वो क्या है, वो उन्होंने उसको कंपेयर किया है चांदी की जाली, यानी कि सिल्वर के नेट जैसी वो रोशनी प्रतीत हो रही है।
तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर रहा है झलक। अब क्या है, जो हरे हरे तिनके उगे हुए थे, यानी कि जो हरियाली फैली हुई थी ना, अब खेतों में वो जो हरे हरे पत्ते खिले हुए हैं ना, उनके ऊपर लाल रंग के छोटे छोटे से फूल खिले हुए हैं। अब वो छोटे छोटे फूल क्या है कि धीरे धीरे जो फसल है वो पकना शुरू हो रही है, यानी कि उनमें बीज आ रहा है। तो वही दिया ना, तिनकों के हरे हरे तन पे, यानी कि वो जो हरे हरे तिनके उगे हुए हैं हरियाली के, उनके पे हिल हरित रुधिर रहा है झलक, यानी कि वो जो तनके जब हिल रहे हैं तो उनके साथ जो उनके उनके ऊपर लगे हुए लाल फूल है वो कैसे हैं, वो हिल रहे हैं, जैसे लग रहा है उनके उनके बदन में जो है खून बह रहा है। श्यामल भूतल पर झुका हुआ। अब श्यामल मतलब कैसा है, डार्कनेस। अब पृथ्वी कैसी होती है, डार्क होती है, थोड़े जो है ना वो श्याम, श्यामल हम किसके लिए कहते हैं, कृष्ण के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। तो श्यामल मतलब हो गया कि थोड़ा डार्क शेड वाली। श्यामल भूतल पर झुका हुआ है, यानी कि धरती के ऊपर झुका हुआ है क्या, नभ का चिर निर्मल नील फलक। और नभ ने श्यामल तन पर, तन किसको बताया, श्यामल जो भूतल है उसको शरीर बताया है, और उसके ऊपर जो है नीले आकाश का निर्मल जो चीर यानी कि कपड़ा रूपी फलक पड़ा हुआ है, यानी कि उस पृथ्वी को आकाश ने, आकाश जो है उसने अपने वस्त्र रूपी शरीर से उसको ढक रखा है। अब इस पर आधारित हमारा क्या है, पहला प्रश्न है क्या, शिशिर ऋतु में सूर्य की चमकीली किरणों का प्रकृति पर क्या प्रभाव पड़ता है। अब शिशिर ऋतु जो आती है उसमें क्या रहता है, ठंडक रहती है ना हल्की, तो उस ऋतु में क्या है, सूरज इतना हमें चुभता नहीं है जितना कि हमें जेठ मा, मास में चुभता है, उतना शिशिर ऋतु में नहीं चुभता है। तो वो क्या है, उसकी चुभन की जो उसकी चमक होती है वो जो है सिल्वर हो जाती है, जो चांदी की सी जाली प्रतीत होती है। तो देखिए क्या है, शिशिर ऋतु में सूर्य की किरणें जब हरियाली पर पड़ती हैं तो विशेष प्रकार की चमक उत्पन्न होती है। हरियाली पर श्वेत किरणें उजली चांदी के समान प्रतीत होती हैं। सूर्य के प्रकाश में ओस की बूंदें हरित रक्त के आभास देती हैं। तो यहाँ पर क्या है, जो पत्ते थे ना उस पर हमने बताया फूल थे, उसी के ऊपर ओस की बूंदें भी हैं, तो वो कैसे दे रही है, हरित रक्त के हिसाब से वो दिखाई दे रही हैं। प्रश्न संख्या दो है, सूर्य की किरणों को चांदी की सी जाली क्यों कहा गया, क्यों उसे चांदी की जाली बोला? मैंने अभी आपको बताया ना, उसकी जो चमक होती है वह श्वेत हो जाती है और वही क्या है, वो एक जाली नुमा सी प्रतीत होने लगती है। सूर्य की किरणों को चांदी की जाली इसलिए कहा गया है क्योंकि जब सूर्य की धूप खेतों पर खड़े पौधों या घासों पर पड़ती है तो उस पर पड़ती हुई ओस की बूंदें चांदी के समान चमक उठती हैं। तो क्या हुआ, अब सुबह का समय है, खेतों में ओस होता है ना, ओस पड़ता है, पानी की बूंदें होती हैं। अब जब उसमें किरणें पड़ी तो वो क्या है, ऐसे भी देखिए चमक उठती है, तो ओस की बूंदों पर जैसे ही वो पड़ रही हैं तो वो रिफ्लेक्ट कर रही हैं, जहाँ बूंदें हैं वहाँ से और जहाँ नहीं है वहाँ से उन्होंने एक जाली सी बना ली है। तो इस तरीके से वो चांदी की सी जाली प्रतीत हो रही है। प्रश्न संख्या तीन है, श्यामल भूतल पर झुका हुआ पंक्ति का क्या आशय है? ये पंक्ति का क्या मतलब है, श्यामल तन पर झुका हुआ? श्यामल भूतल पर झुका हुआ पंक्ति का आशय यह है कि फसलों की हरियाली से परिपूर्ण धरती पर आकाश का कभी धूमिल ना होने वाला नीरवर्णी फलक यानी छोर या किनारा इस प्रकार झुका हुआ है, मानो वह धरती को छूना चाहता है। तो पूरी धरती हरियाली से भरी है तो वो ऐसे करके झुका हुआ है और उसने अपना जो साया है उस पर दे रखा है और उसे मतलब अब वो छू नहीं रहा है, लेकिन तब भी कहते हैं ना कि कपड़ा जैसे उड़ाता है, चीर, चीर उसने बोला ना, चीर मतलब क्या होता है, कपड़ा। तो यहाँ पर क्या है, उसने अपने पूरे को ढक रखा है और जैसे लग रहा है कि वो उसको छू लेगा। तो यही चीज़ दिया, श्यामल भूतल पर झुका हुआ, यानी कि वो किस तरीके से झुका हुआ है। पंक्ति देखिए पूरी क्या है, श्यामल भूतल पर झुका हुआ नभ का चिर निर्मल नील, नील आ, फलक। तो यहाँ पर क्या है, हमेशा के लिए वो चीज़ उनकी झुकी हुई है, जैसे कि कपड़ा, कपड़ा झुका रहता है या कोई भी चीज़ ले लीजिए जो हमेशा के लिए वो चीज़ रहती है, यहाँ पर तात्पर्य है। तो वो हमेशा, आकाश तो देखिए हमेशा पृथ्वी पर झुका रहता है, तो वो है। और अब इस समय क्या है, हरियाली छाई हुई है, तो उस हरियाली को नील, नीले आकाश ने ढका हुआ है, तो जैसे लग रहा है उसने कोई एक कपड़ा उड़ाया हुआ है। अब आते हैं हम दूसरे काव्यांश पे, क्या दिया है, रोमांचित सी लगती वसुधा आई जौ गेहूं की बाली, अरहर सनई की सोने की किंकड़ियां हैं शोभाशाली, उड़ती भीनी तैलाक के गंध फूली सरसों पीली पीली, लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली तीसी नीली। तो अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं देखिए, रोमांचित, अब क्या है, हर खेत में अलग-अलग चीजें हुई हुई हैं, तो सबको उन्होंने बताया है। रोमांचित सी लगती वसुधा, वसुधा माने धरती, धरती जो है जैसे लग रहा है कि वो बहुत रोमांचित है। आई जौ गेहूं में बाली, अब फसल पक रही है, जौ और गेहूं में बालियां आ गई हैं। अरहर सनई की सोने की किंकड़ियां हैं शोभा वाली, अरहर और सनई में भी भाई बालियां आ गई हैं, उनमें भी दाने फूट गए, तो उसमें दाने क्या है ना, किंकड़ियाँ, किंकड़ियाँ का तात्पर्य होता है किसी जैसे सोना है, सोना होता है ना, उसके छोटे छोटे जो कण होते हैं, तो वही चीज़ इन्होंने यहाँ बताई है कि अरहर और सनई की सोने की किंकड़ियाँ हैं शोभा, यानी कि सोने की छोटी छोटी जो बारीक दाने टाइप के होते हैं वो जैसे लग रहा है मानो खेत में बिखरे हुए हैं, क्योंकि उनमें भी दाने आए हैं, तो वो जैसे लग रहा है पेड़ में जो है सोने की किंकड़ियाँ जो है लगी हुई हैं, वो बहुत ही शोभा दे रही हैं। उड़ी भीनी तैलाख्य गंध फूली सरसों की सरसों पीली पीली। तो अब क्या कह रहे हैं, सरसों में भी जो है वो दाने आ गए हैं और वो सॉरी फूल आ गए हैं और वो पूरे वातावरण में तैलाख्य गंध जो है वो फैला है। तैलाख्य गंध क्या होता है, सरसों से जो महक आती है वो कैसा होता है, हम लोग के यहाँ सरसों का तेल खाया जाता है ना, हम लोग के यहाँ सब्जी वगैरह बनती है, तो वही क्या है ना उसी सरसों से बनती है। तो वो तैलाख्य मतलब तेल की जो गंध है वो संपूर्ण वातावरण में फैली फैली हुई है और जो सरसों है वो पूली पीली पीली उसके फूल जो है फील चुके फूल चुके हैं। लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली तीसी नीली। तो अब यहाँ पर कह रहे जो हर हरियाली धरती थी उसमें जो है ना बीच बीच में तीसी आती है, तीसी जो है उसका जो फूल है वो कैसा होता है, नीला होता है। तो जैसे लगता है कि पृथ्वी से जो है नीलम उगा है, नीलम कैसा होता है, नीले रंग का होता है, तो वो कह रहे हैं कि जैसा लग रहा है नीलम उगकर आया हो, यानी कि तात्पर्य क्या हुआ यहाँ पर, वो जो तीसी की जो नीली कली है उसे धरती पर नीली मणि के समान बताया गया है, नीलम का जो मणि होती है उसके समान यहाँ पर बताया गया है। अब इस पर पहला प्रश्न है हमारे पास, वसुधा के रोमांचित होने का क्या कारण है। अब रोमांचित, भाई वसुधा यानी कि धरती हमारी, रोमांचित होना मतलब वो बहुत खुश है। अब इसकी खुशी का हमें कैसे पता चलता है, क्योंकि चारों तरफ वातावरण में अलग-अलग फसलें खुली उगी हुई हैं, कहीं जौ है, कहीं गेहूं है, कहीं पर सरसों उगा है, कहीं पर आपकी तीसी है, अरहर है, तो बहुत सारी ऐसे जो है फसलें उग आई हैं, इसलिए ऐसा लग रहा है कि वसुधा जो है बहुत रोमांचित या खुश है। प्रकृति के सौंदर्य को देखकर वसुधा ने धरती के रोमांच से भर गई है। जो जौ और गेहूं के पौधे में निकल आई बालियां, अरहर और सनई की किंकड़ियों से सजी धरती स्वयं को सौभाग्यशाली मानते हुए अपने सौंदर्य पर मोहित होने के कारण रोमांचित है। यानी कि क्या हुआ, वो, वो बहुत खुश है अपनी सुंदरता को देखकर, इसीलिए वो रोमांचित हो रही है। जैसे देखिए हम लोग कभी जब तैयार होते हैं तो बहुत स्मार्ट लगते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं, तो अपने आप को कितना अच्छा महसूस करते हैं। तो उसी तरह धरती जो है जब इतनी तरह तरह की फसलों से खुली खिली हुई है, उगी हुई है उनमें, तो वो बहुत सुंदर लग रही है और अपने आप को ऐसा देखकर वो बहुत ही खुश है और इसीलिए उसको बोला गया है वो रोमांचित है।
प्रश्न संख्या दो है, अरहर और सनई की शोभा किस प्रकार प्रकट हो रही है? अब अरहर और सनई में क्या है, दाने आ गए हैं। अब इन दोनों के ही दाने कैसे हल्के से गोल्डन रहते हैं, तो उसको क्या बताया है, सोने की किंकड़ियां, यानी कि सोने के छोटे छोटे से दाने। अरहर और सनई की फसल सुनहरे रंग की है, यानी मेरे ना गोल्डन रंग की होती है। फसल पककर सूख जाने के कारण हवा में हिलने से बज रही है। कैसे? वो बज रही है क्योंकि पक गई है। कवि को ऐसा लगता है कि वसुधा की कमर पर सुशोभित होने वाले घुंघरूदार करधनी है, अतः करधनी के रूप में शोभा प्रकट हो रही है। अब वो क्या है ना, वो छोटे छोटे दाने जो उग आए हैं वो गोल्डन है, तो वो देखने में कैसे लगते हैं, सोने के दाने। अब जब क्या है, जब हवा चलती है, ऐसे से करके हवा चलती है, तो पेड़ जब हिलता है तो हिलने के कारण वो जो दाने हैं वो आपस में टकरा के बचते हैं। तो जैसे कोई स्त्री होती है वो कमरधनी यानी पेटी बांधती है तो चले चलती है तो क्या होता है, उसमें से छुन छुन करके आवाज़ आती है ना, तो उसी तरीके से उन्हें लग रहा है कि सनई और अरहर की ने में क्या है, अपने कमर पर करधनी बांधी हुई है। प्रश्न संख्या तीन है, किसके पौधे स्वर्ण के समान चमक रहे हैं? वह वसुधा ने किस रूप में सोने के कंगन धारण किए हुए हैं? तो अब यहाँ पर वो क्या बोल रहे हैं, ये अरहर और सनई के लिए बोल रहे हैं। सोने के रंग वाले अरहर सनई के पौधे स्वर्ण के समान चमक रहे हैं क्योंकि उन्होंने छोटे छोटे उनमें दाने निकले हैं। वसुधा ने अरहर एवं सनई के पके हुए सोने रंग के सोने के रंग के फसल के रूप में कंगन धारण किए। अब उन वो उन्होंने क्या बोला है कि ये क्या है, एक कंगन की भांति का लग रहे हैं, जैसे लग रहा है जो धरती है उसने कंगन धारण किए हुए, क्योंकि वो सोने के भी हैं, बज भी रहे हैं और बहुत ही सुंदर लग रहा है क्योंकि वो छोटे छोटे से दाने हैं। अब कंगन जैसे होते हैं सोने के तो क्या होता है, इनमें छोटे छोटे से दाने भी लगे होते हैं उनको सजाने के लिए, तो उसी तरीके के लग रहे हैं। अब सेम जो हमारा पैरा था ना, जो हमने अभी पढ़ा था काव्यांश, उसी पर तीन और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं। क्या है, वसुधा कैसी लग रही है, उसमें किस प्रकार का परिवर्तन हुआ है। अब क्या है, वसुधा बहुत रोमांचित है, अर्थात बहुत खुश है। अब उसमें परिवर्तन क्या है, उसमें बहुत तरह तरह की फसलें खिली हुई हैं, सभी फसलों के बारे में आप बता दोगे यहाँ पे। देखिए क्या है, वसुधा अत्यंत रोमांचित अर्थात बहुत प्रसन्न दिखाई दे रही है। धरती पर गेहूं और जौ की फसलें झूम रही हैं, उसमें बालियां निकल आई हैं, उसके पतले पतले नुकीले तृण देखकर ऐसा लगता है ए कि वे धरती के शरीर में से रोए हैं जो खुशी से खड़े हो गए हैं। तो अब वो कैसा परिवर्तन आया है, क्योंकि प्रकृति में सभी हो रहा है, धीरे धीरे सभी पौधे उग रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, उनमें फूल खिल रहे हैं, तो वो जो है उनकी धरती की सुंदरता को बढ़ा रहे हैं और इन्हीं सभी को देखकर क्या है, धरती रोमांचित हो रही है। अब इसके रोमांच का पता कैसे चल रहा है, जो फसल अभी अभी तुरंत उगी है तो उसको उन्होंने कैसे बताया है, उन्होंने रोए से कंपेयर कर दिया। जैसे हम बहुत खुश होते हैं तो हमारे आ, क्या कहते हैं गुस्से ओपन हो जाते हैं ना, तो ये क्या है, ये सब जो उनको ने बताया है कि जैसे रोए खड़े हो जाते हैं उस तरीके से उन्होंने बताए हैं उन सभी नई उगी हुई फसलों के लिए।
प्रश्न संख्या दो है, हवा में कैसी गंध उड़ रही है और क्यों? ये चीजें अथवा करके दूसरा है, तैलाख्य गंध का आश्रय स्पष्ट कीजिए। तो हवा में कैसी गंध है? तैलाख्य। अब तैलाख्य गंध का मतलब क्या होता है? जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि सरसों जो होती है उसमें से ही तेल निकलता है, तो वो जो गंध होती है वो तेल की गंध होती है, इसलिए उसे तैलाख्य गंध कहते हैं। कि देखिए क्या है, खेतों में सजे सरसों के पीले पीले पुष्पों का पीला रंग और उन फूलों से उठती भीनी तैलीय गंध हवा में चारों ओर फैल रही है और अपनी गंध से सबको महका रही है। तो समझ में आ गया तैलाख्य गंध क्या है? तेल की जो गंध होती है उसे तैलाक्त गंध कहते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, नीली तीसी की तुलना किससे की गई है तथा नीलम की कली कहाँ से झांक रही है? अब ध्यान दीजिएगा, नीली तीसी जो है वो कैसे, उसकी तुलना किससे की गई है? नीलम से की गई है। तथा नीलम की कली कहाँ से झांक रही है? वो धरती से निकली है अभी, इसलिए झांक रही है। तो देखिए क्या है, कवि ने नीली तीसी की तुलना नीले रंग के बहुमूल्य रत्न नीलम की कली से की है, क्योंकि नीलम का जो रत्न होता है वो बहुत बहुमूल्य होता है और नीला होता है, तो जो तीसी का जो फूल है वो भी नीला है, तो इसीलिए उन्होंने उसे नीलम के साथ कंपेयर किया है। खेतों की हरी भरी धरती से निकलने वाले नीले फूलों को के छोटे छोटे पौधे यानी कि नीलम की कली धरती को सौंदर्य को देखने के लिए हरी भरी धरती से झांक रही है। तो कहाँ से निकले हैं? वो ज़मीन से निकले हैं। तो अब ज़मीन से निकल कर, जैसे होता है ना, हम लोग कहीं से निकलते हैं तो ऐसे करके ऐसे ऊपर ऊपर करके ऐसे झांकते हैं, तो झांकने का मतलब वो उन्होंने इसी से बताया कि वो छोटे छोटे पौधे जो है निकले हैं और उचक उचक के जो है वो धरती के सौंदर्य को देख रहे हैं झांक झांक कर। अब आ गए हम तीसरे काव्यांश पे। तीसरा काव्यांश क्या है? रंग रंग के फूलों से रिलमिल हंस रही सखियां मटर खड़ी, मखमली पेटियों सी लटकी झीमियां छिपाए बीज लड़ी, फिरती है रंग रंग की तितली रंग रंग के फूलों पर सुंदर, फूले फिरते हैं फूल स्वयं उड़ उड़ व्रंतों से व्रंतों पर। तो अब यहाँ पर क्या दिया है, ध्यान दीजिएगा, रंग रंग के फूल खिले हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर कहीं पीला फूल है, कहीं नीला फूल है, कहीं हरियाली है, तो बहुत तरह के फूल जो हैं वो वातावरण में खिले हुए हैं। हंस रही सखियां मटर खड़ी, अब उसी में एक मटर का खेत है, तो अब उसमें पौधे उगे हुए हैं और उसमें मटर उगाई है। अब उन मटर को क्या बोला है, जैसे जो सखियां आपस में बात करती हैं, सहेलियां आपस में बात करती हैं, उससे इन्होंने कंपेयर करते हुए बोला है कि मटर रूपी जो सखियां हैं वो आपस में हंस हंस कर बातें कर रही हैं। मखमली पेटियों से लट, लटकी, झीमियाँ छिपाए बीज खड़ी लड़ी। तो क्या कह रही है, वो जो मटर है वो क्या है, वो मखमली पेटियों की समान लटकी लटकी हुई है, मतलब कोमल कोमल जो पेटियां होती हैं उनकी तरह लटकी हैं। पेटियां क्यों बोली, क्योंकि वो फूली हुई हैं, उनके अंदर मटर के दाने हैं। तो उन्होंने बोला ना कि पेटियों के, मुलायम पेटियों की तरह वो लटकी हुई हैं और अपने अंदर जो है ढेर सारे बीजों की लड़ियों को छुपा रखा है। फिरती है रंग रंग की तितलियां रंग रंग के फूलों पर सुंदर। अब चूंकि इतने तरह के फूल खिले हुए हैं तो जाहिर सी बात है उन पर तितलियां भी उड़ेंगी। तो वो रंग रंग के रंग बिरंगे फूलों पर रंग बिरंगी जो तितलियां उड़ रही हैं। फूले फिरते फूल स्वयं, अब चूंकि फूल इतने सुंदर सुंदर खिले हुए हैं तो वो अपने आप में ही बहुत खुश हैं। उड़ उड़ व्रंतों से व्रंतों पर, यानी कि एक फूल से दूसरे फूल पर जो ये तितलियां मंडरा रही हैं, इससे जो है फूल बहुत ही फूले हुए हैं, अर्थात वो अपने आप पर गर्व भी कर रहे हैं और बहुत खुश भी हैं। अब इस पे पहला प्रश्न देखिए क्या है, प्रस्तुत काव्यांश पंक्तियों के भाव सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। तो जो प्रस्तुत काव्यांश है उसकी पंक्तियों का भाव सौंदर्य बताना है, यानी कि जो पूरा हमने काव्यांश पढ़ा है इसके पीछे कवि का भाव क्या है, अर्थ नहीं पूछ रहा, उसकी फीलिंग क्या है, वो क्या चीज हमें बताना चाह रहा है वो। तो क्या देखिए, प्रस्तुत पंक्तियों में गांव के प्राकृतिक वातावरण का मनोहारी चित्र प्रस्तुत किया गया है। तितलियां और फूलों की शोभा दर्शनीय है। पंक्तियों में कवि ने मानवीयकरण के द्वारा सौंदर्य को बढ़ाया है। तो इन्होंने देखिए हर एक प्राकृतिक उपादानों को मानवों से कंपेयर किया है, इसलिए सीधे सीधे मानवीयकरण है। अब चूंकि यहाँ पर जो है उन्होंने इतना सुंदर इतने तरह के फूल, मटर, तितलियां सभी बताए, तो ये सभी किससे संबंधित है, प्रकृति से संबंधित है। तो वही चीज़ यहाँ पर बोल रहे हैं कि इतना सुंदर प्राकृतिक दृश्य यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है, है और उसको जो है किससे किया है, मानवीयकरण से और ज़्यादा सुंदर बना दिया है। दूसरा प्रश्न है, मटर की झीमियों को मखमल की पेटियां कहने का क्या कारण है? मटर की जो फलियां हैं, झीमियां, उनको मखमल की पेटियां क्यों कहा है कवि ने? कुछ और भी तो कह सकते थे, मगर यही क्यों कहा उन्होंने? मखमल की कोमल मुलायम पेटियों में आभूषण रखे जाते हैं, हम सभी को पता है ना, जैसे कि आप घर में मम्मा लोग जो है ना अपने गोल्ड के ऑर्नामेंट्स जो है ना वो क्या करती हैं, एक छोटी सी पोटली में या किसी में करके रखते हैं, तो वो क्या होता है, वो बहुत ही सॉफ्ट कपड़ा होता है, यानी कि मखमल होता है। तो उसी तरीके से यहाँ पर जो बहुत ही सुंदर जो आभूषण है वो क्या है, वो है मटर के दाने। उसको किस में लपेटा हुआ है, एक मखमल के कपड़े में। उस कवर को क्या बोला गया, मखमल का कपड़ा। मटर की झीमियाँ कच्ची होने के कारण देखने में मखमल के समान कोमल मुलायम लगती हैं। उन्हीं कोमल मखमली फलियों में मटर के बीजों की लड़ियां छिपी हुई हैं।
इसी कारण कवि ने मटर की झीमियों को मखमल की पेटियां कहा है। तो समझ में आ गया ना, जो सोने के जो गहने होते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट कपड़े में बांध के रखे जाते हैं, तो वो मखमल का कपड़ा मोस्टली होता है। और यहाँ पर क्या है, जो आभूषण है वो क्या है, मटर के दाने हैं, और उन मटर के दानों के ऊपर जो मटर का छिलका है उसे मखमल कपड़े की संज्ञा दी गई है, क्योंकि वो जो दाने हैं वो बहुत ही महंगे, बहुत ही अच्छे हैं, जो बहुत ही कीमती जिसको बोलते हैं, इसीलिए इन्हें मटर की जी मखमल की झीमियाँ बोला गया है। तीसरा प्रश्न है, फूलों पर उड़ती तितलियां कैसी प्रतीत होती हैं तथा वह कैसा दृश्य प्रस्तुत करती हैं। तो कैसी प्रतीत हो रही है, बहुत ही आकर्षक और सुंदर है। फूलों पर उड़ती तितलियां बहुत आकर्षक व सुंदर प्रतीत होती हैं। वह रंग बिरंगे फूलों पर इधर उधर मंडरा रही हैं। इससे ऐसा लगता है मानो फूल ही इस डाल पर उड़कर उस डाल पर जा रहे हैं। तो अब क्या है, वृंतों से वृंतों पर बताया गया था ना, एक तो वो फूल क्या है, रंग बिरंगे हैं, उसके ऊपर तितलियां भी कैसी हैं, रंग बिरंगी हैं। तो उन्होंने ऐसा बोला, तितलियां देखने में सुंदर आकर्षक लग रही हैं, वो एक फूल से दूसरे फूल पर उड़ के जा रही हैं, तो जैसे लगता है फूल ही एक फूल के ऊपर फूल बैठा है और वो उड़कर दूसरे फूल के ऊपर जा रहा है। तो ऐसा प्रतीत हो रहा है क्योंकि ये दृश्य बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब हम आ गए अपने संपूर्ण पाठ आधारित प्रश्नों पर। अभी संपूर्ण पाठ आधारित प्रश्नों में हमने आपको बताया पहले ही कि इसमें कवि परिचय भी आ सकता है आपका, काव्यगत विशेषताएं आएंगी कवि की, पाठ का अर्थ आएगा, पाठ का आश्रय आएगा और आपके कुछ मत आएंगे। तो इन सभी को हम ध्यान से देखेंगे कि किस तरीके से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रश्न को, प्रश्न समझेंगे और फिर उसके बाद हम उत्तर को देखेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर है रहा झलक, पंक्ति का आश्रय स्पष्ट कीजिए। अब इस पंक्ति के पीछे हमारे कवि का आश्रय क्या है? अब देखिए यहाँ पर दो चीजें पहले समझना है, अर्थ, तात्पर्य, ये दो चीजें अलग होती हैं। आश्रय या भाव अलग होता है। अर्थ का मतलब क्या होता है, जो पंक्ति सामने लिखी है उसी के अर्थ को आप बता दीजिए सीधे सीधे, यानी मीनिंग बता दीजिए। आश्रय या भाव का मतलब होता है कि जो पंक्ति लिखी है उसके पीछे कवि कहना क्या चाह रहा है। अर्थ अलग हुआ लेकिन उसके पीछे वो कहना क्या चाह रहा है, वो चीज होती है आपका आश्रय या भाव। अब इस पंक्ति में क्या, तिनकों के हरे हरे तनल पर हिल हरित रुधिर है। अब हरे रंग का जो रुधिर है वो हिल रहा है, तो इससे तात्पर्य, इनका आश्रय क्या है आपको बताना, क्या कहना चाहते हैं। तो देखिए कवि तिनकों को हरे शरीर वाला बताते हुए कहता है कि हरे तन वाले इन तिनकों में हरियाली इस प्रकार समा गई है जैसे नसों में हरा रक्त बह रहा है, क्योंकि हरियाली पे तो क्या होगा, हरा रक्त ही बहेगा। घास के हरे तिनकों में ऐसी ताजगी एवं उज्ज्वलता है, यानी कि चमक है, मानो उसकी नसों में हरा खून दौड़ रहा हो। अब क्या होता है, जो हरे रंग के जो खेत खेतों में हरियाली जो खड़ी है उसके ऊपर ओस की बूंदें भी हैं, जगह जगह उदे। आप जैसे जैसे ये हमारा ये इस तरीके से कोई भी खेत में कोई भी ऐसे ऐसे करके एक हरा हरा उगा होता है ना, ऐसे ऐसे करके उगते हैं ना। अब ये उगे हुए हैं, अब इसके ऊपर ओस की छोटी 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 बूंदें ऐसे करके पड़ी हुई हैं, ठीक है, ये ऐसे ऐसे पड़ी हुई हैं। तो अब ये जो है ना, जब हवा से हिलेंगी तो ऐसे ऐसे करके ऐसे हवा से हिलेंगी, हवा से हिलने के कारण बहुत तेज तो नहीं हिलेंगी, बहुत तेज हिलेंगी तो ये ओस की बूंदें तो नीचे टपक जाएंगी। अब वो धीरे धीरे हिल रही हैं, अब धीरे धीरे हिलने पे क्या है, ये ओस की बूंदें भी थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे करके हिलती हैं। अब चूंकि ओस की बूंदें क्या होती हैं, ट्रांसपेरेंट होती हैं। अब ट्रांसपेरेंट होने के बाद के कारण जो है उनसे हरियाली अंदर की तरफ झलकती है, दिख रही है हमें ओस के बूंदों के अंदर जो है ना ये हरियाली दिख रही है हमको। अब ये हिलने के कारण जैसे लग रहा है कि इन हरियाली पौधों से खून बह रहा है, खून जो है वो है, लेकिन ये खून कैसा है, हरे रंग का खून है। तो उनकी नसें ऐसी हैं, ऐसे करके नसें बनी हुई हैं और इन नसों पे ये हरे हरे रंग का खून जो है बहता हुआ उनको दिखाई दे रहा है। तो देखिए क्या है, कवि तिनकों को हरे शरीर वाला बताते हुए कहता है, अब ये शरीर उनका हरा है कि हरे तन वाले इन तिनकों में हरियाली इस प्रकार समाई है जैसे नसों में हरा रक्त बह रहा हो। घास के हरे तिनकों में ऐसी ताजगी एवं चमक है। अब वो चमक किस कारण से, इन ओस की बूंदों के कारण है, मानो उसकी नसों में हरा खून दौड़ रहा हो। तो यही चीज उन्होंने यहाँ पर इस पंक्ति के माध्यम से हमें समझाने का प्रयास किया है। दूसरा प्रश्न है, पृथ्वी का तल श्यामल क्यों है तथा उसके ऊपर कौन झुका हुआ है, gram shree kavita के आधार पर बताइए। अब श्यामल क्यों बोला है, क्योंकि दूर तक हरियाली है, हरियाली के कारण थोड़ा सा डार्कनेस हो जाती है। अब डार्कनेस किससे हम कंपेयर कर रहे हैं, आसमान से। अब आसमान जो है वो हल्के नीले रंग का झुका हुआ है, तो जैसे लग रहा है कि उसने अपनी छाया दे रखी है, तो उस श्यामल धरती के ऊपर नीला आकाश झुका हुआ है। तो देखिए है, पृथ्वी का तल श्यामल इसलिए है क्योंकि पृथ्वी हरी भरी एवं दूर तक चारों तरफ हरियाली ही हरियाली छाई हुई है। अब हरियाली थोड़ा डार्कनेस लेकर आती है तो इसलिए उसको श्यामल बोला गया है। तथा खेतों में फसलों की हरितिमा से ही पृथ्वी का तल हरा भरा यानी श्यामल लग रहा है। तो श्यामल क्यों लग रहा है ये पता चल गया आपको। फिर है, इस श्यामल धरती पर पृथ्वी के तल पर आकाश का कभी ना धूमिल पड़ने वाला नीलवर्णी फलक यानी किनारा झुका हुआ है। नीलवर्णी फलक यानी कि उसका किनारा झुका हुआ है। ऐसा लगता है मानो आकाश नीचे झुककर पृथ्वी को छू लेना चाहता है। अब क्या होता है, एक ऐसा किनारा होता है ना जिसको क्षितिज कहा जाता है, होराइजन कहते हैं, जहां पर हमें धरती और आकाश मिलते दिखाई देते हैं, लेकिन एक्चुअल तो ऐसा नहीं होता है। तो जैसे लग रहा है कि वो झुककर जो है वो धरती को छू लेना चाहता है, मगर एक्चुअल में वो उसको छू नहीं पाता है।
प्रश्न संख्या तीन है, कवि ने वसुधा को रोमांचित क्यों कहा है? अब क्यों कहा है? क्योंकि उसकी धर, धरती जो है वो पूरी सजी हुई है, बहुत सुंदर लग रही है और उस सुंदरता के कारण वो बहुत अधिक प्रसन्न है। तो वो जो इसी कारण उसको रोमांचित कहा गया, क्योंकि वो तरह तरह के फूलों से, हरियाली से सजी हुई है और अपने आप को सुंदर देखकर बहुत रोमांचित हो रही है, अर्थात प्रसन्न हो रही है। कवि की दृष्टि में वसुधा एक नायिका के समान है। जैसे कोई नायिका या एक्ट्रेस जो होती है ना, हीरोइन होती है, जब सज जाती है तो कितनी सुंदर लगती है। गेहूं और जौ की बालियां, अरहर और सनई की सुनहरी फलियां, पीले फूलों वाली सरसों की तैलाख्य सुगंध, तितलियों की भांति रंग बिरंगे फूलों से सजी धजी होने के कारण वसुधा रूपी नायिका रोमांचित हो रही है। अब कोई नायिका क्या होती है, वो तरह तरह के लिपस्टिक है और काजल है लगाती है, फूलों बालों में अपने फूल लगाती है, होता है ना, परफ्यूम लगाती है, सब करती है। तो उसी तरीके से धरती सजी हुई है। धरती ने तरह तरह के रंगों का जो है उसने आभूषण पहना हुआ है फूलों का, साथ ही तैलाक के गंध उसके लिए परफ्यूम का काम कर रही है और वो सज धज कर बहुत सुंदर लग रही है, इसलिए वो रोमांच प्रसन्न है और इसीलिए कवि ने उसको रोमांचित शब्द से परिभाषित किया है। प्रश्न संख्या चार है, पंत जी ने हरियाली को मखमल के समान क्यों बताया है? अब वो मखमल को की तरह उन्होंने बोला हरियाली मखमल क्यों है? अब मखमल कैसा कपड़ा हमने बताया, बहुत सॉफ्ट कपड़ा होता है, हम छू के उसकी सॉफ्टनेस, लेकिन यहाँ हरियाली हम आंखों से देख रहे हैं, जो हमारी आंखों को बहुत सूदिंग लग रही है, बहुत ही हमको ठंडक पहुँचा रही है, यानी कि वो बहुत नरम है, मुलायम है। देखिए क्या है, हरी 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 घास अत्यंत कोमल और मखमल के समान लगती है, इसीलिए पंत जी ने हरियाली को मखमल के समान बताया है। वस्तुतः जिस तरह मखमल पर दृष्टि फिसलती है और उसका एहसास अत्यंत सुखद होता है, उसी तरह हरियाली की सुंदरता भी अत्यधिक सुखवर होती है। तो जैसे मखमल का कपड़ा बहुत सॉफ्ट होता है, इसीलिए उस हरियाली को इन्होंने मखमल से कंपेयर किया, क्योंकि ये हरियाली भी बहुत ही मुलायम और सुंदर लग रही है। प्रश्न संख्या पांच है, कवि सुमित्रानंदन पंत ने मटर की फली को मखमली पेटी क्यों कहा है? इन पेटियों में क्या छुपा है? तो मखमल की पेटी क्यों कहा, हमने बताया आपको पहले भी कि जो सोने के जो आभूषण होते हैं वो जिन पेटियों में यानी बैग्स में रखे जाते हैं, वो पे, जो पेटियां होती हैं वो बहुत सॉफ्ट मुलायम सी होती हैं, क्योंकि होता है ना कि अगर हम सख्त में रखेंगे तो आभूषण खराब हो जाएंगे, तो उन्हें बहुत ही सॉफ्ट पेटियों यानी बैग्स में रखा जाता है। अब उसी तरीके से मटर की पेटियां क्यों बोला है मटर को मखमल की पेटियां, क्योंकि जो उसका कवर है, जो आवरण है, वो उस मखमल के बैग के समान है और जो उसके अंदर दाने हैं छोटे-छोटे, वो क्या हैं, वो कीमती आभूषण के समान है। तो इसीलिए उन्हें मखमल की पेटियां बोला गया है। और मखमल की पेटियों में क्या है, मटर के दाने रखे हैं।
कवि सुमित्रानंदन पंत ने मटर की फली को मखमली पेटियां इसलिए कहा है क्योंकि मखमली पेटियों में प्रायः आभूषण जैसी मूल्यवान वस्तुएं संभाल कर रखी जाती हैं। यहाँ झीमिया अर्थात मटर की फली भी मखमल सी कोमल है। कैसी? बहुत ही प्यारी, बहुत ही सॉफ्ट है क्योंकि नई उगी हुई है। उसमें भी बीजों की अमूल्य लड़ियां छिपी हैं, इसीलिए उनकी तुलना पेटियों से की गई है। अब उसके अंदर क्या है, बहुत अमूल्य मटर के दाने छिपे हैं, तो इसलिए उनकी तुलना जो है मखमल की पेटियों से करी गई है। प्रश्न संख्या छह है, तितली फूलों पर घूमती हुई कैसी लगती है, कविता के आधार पर बताइए। अब तितलियां जो हैं वो कैसी लग रही है, फूलों के मानिंद लग रही हैं। जैसे फूल रंग बिरंगे खिले हुए हैं, उसी तरीके से तितलियां भी कैसी हैं, रंग बिरंगी हैं। अब ये एक फूल से उड़कर दूसरे फूल पे जा रही है, तो जैसे लग रहा है एक फूल के ऊपर एक फूल बैठा है और उड़कर वो दूसरे फूल पर जा रहा है। तो तितलियों को फूलों की तरह ही बताया गया, जैसे फूल रंग बिरंगे हैं वैसे तितलियां भी रंग बिरंगी हैं। प्रकृति के विभिन्न प्रकार के रंग बिरंगे फूल हैं जिन पर रंग बिरंगी तितलियां मंडरा रही हैं। फूलों पर उड़ती तितलियां ऐसी लग रही हैं मानो रंग बिरंगे फूल स्वयं ही एक वृंत से उड़कर दूसरे वृंत पर घूम रहे हों। अर्थात जो है एक फूल जो है उड़कर दूसरे फूल पर ही जा रहा हो, ऐसा हमें प्रतीत हो रहा है। प्रश्न संख्या सात है, गंगा नदी के बालू को कवि ने किस रूप में चित्रित किया है? अब क्या है, गंगा नदी का जो बालू है वो टेढ़ा मेढ़ा टेढ़ा मेढ़ा, आप तट पे देखिए कभी जाएंगे तो वहां पे कैसा हो जाता है, बालू हवा के कारण, पानी के कारण वो टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। हम्म, तट का जो बालू रहता है, तो उसे किस तरीके से उन्होंने बताया है, जैसे लग रहा है कोई सांप मानो जो है वो रेंग कर अभी वहां से गया हो। गंगा नदी के बालू को कवि ने सांप के रूप में चित्रित किया है। बालू पर पड़े हुए टेढ़े मेढ़े चिन्ह ऐसे प्रतीत होते हैं मानो वे सांपों के चलने के कारण निर्मित हुए हुए। इस प्रकार गंगा नदी की रेत टेढ़ी मेढ़ी प्रतीत हो रही है, जैसे उस रेत से सांप चलकर गए हों। तो अब क्या हो रहा है कि भाई जो रेत है वो बहुत सॉफ्ट है, अब उसके ऊपर पानी चढ़ता है, फिर उसके बाद घटता है, हवा चलती है, तो वो जो टेढ़ा मेढ़ा रूप बन जाता है। अब सांप भी ऐसी टेढ़े मेढ़े टेढ़े मेढ़े चलता है ना, तो जैसे लग रहा है कि यहाँ से अभी कोई सांप गुजरा है जिसके पीछे ये ऐसे चिन्ह वो छोड़ गया हो। प्रश्न संख्या आठ है, नदी किनारे खड़े बगुलों का कवि ने बड़ा अनोखा वर्णन किया है, gram shree kavita के अनुसार बताइए। तो अब यहाँ पर उन्होंने जो बगुले खड़े हैं वो अपनी कलगियों को जो है वो संवार रहे हैं, कलगी होती है ना उनके ऊपर संवार रहे हैं, तो जो लग रहा है वो कंघी कर रहे हैं, ऐसे उन्होंने बताया। तो देखिए क्या है, उत्तर नदी किनारे खड़े बगुलों के विषय में कवि ने कहा है कि नदी किनारे खड़े बगुले अपने एक पैर को उठाकर सिर खुजलाते हैं। आपने अगर बगुले देखे तो कभी आप देखेंगे वो एक पैर पे खड़े रहेंगे, दूसरे पैर से अपने सिर को जो खुजलाते रहेंगे तथा उंगलियों की कंघी से अपनी कलगी संवारते हुए से प्रतीत हो रहे हैं। अब वो क्या है ना, वो एक्चुअली क्या करते हैं, वो अपने मुंह को, सर को, सबको अच्छे से साफ कर रहे होते हैं और उनके पंजे जो है वो उनके बालों ऐसी कलगी में ऐसे चलते हैं जैसे लगता है कि कोई नवयुवक हो ना जो बार बार अपने बालों को ऐसे ऐसे करके बनाता है, तो वो उसी तरीके से प्रतीत हो रहा है कि बार बार वो अपने हाथों से जो है वो अपनी कलगी रूपी बालों को संवार रहा है। प्रश्न संख्या नौ है, ग्राम और मरकत के खुले डिब्बे में क्या समानता है? अब गांव में हर तरह की फसलें हैं, फूल हैं, सब कुछ है, जिसे उन्होंने अलग-अलग जो बहुत ही कीमती पत्थर होते हैं जैसे नीलम है, सोना है, पन्ना है, इन सभी से कंपेयर किया है। तो गांव में ये सारी चीज़ें फैली हैं। और मरकत का डिब्बे का मतलब क्या होता है, एक ऐसा डिब्बा जिसके अंदर बहुत ही कीमती ही पत्थर होते हैं जिसे हैं, तो इसीलिए इसको ग्राम को मरकत के डिब्बे के, के समान कवि ने कंपेयर किया हुआ है। क्या देखिए, ग्राम ग्राम गांव को मरकत का मरकत डिब्बे सा खुला इसलिए कहा गया है क्योंकि गांव का वातावरण चारों ओर से खुला है और चमकती मखमली हरियाली से समृद्ध होता है। मरकत पन्ने का रंग भी हरा होता है। कैसा होता है? हरा होता है। हरे भरे सौंदर्य से युक्त ये गांव कवि को मरकत के खुले डिब्बे सा लगता है। गांव की हरियाली और स्वच्छ वातावरण के कारण ही कवि ने गांव को मरकत के खुले डिब्बे के समान कहा है। तो आपको समझ में आ गया ना, ऐसा डिब्बा जो कीमती पत्थरों से भरा होता है। पत्थर मतलब हो जाए जो स्टोन्स हम लोग बोलते हैं ना, अब वो जो स्टोन्स है उसी तरीके से ये धरती भी पूरी सजी हुई है, हरियाली से भरी हुई है, रंग बिरंगे फूलों से भरी हुई है, <coughs> तितलियां उड़ रही हैं, चारों तरफ फसलें खिली हुई हैं। तो वो सब कैसा लग रहा है, जैसे लग रहा है ये भी सब एक खजाना है। तो जैसे कि एक मरकत का डिब्बा खुल जाता है, उसी तरीके से ये गांव भी उसी तरह से खुला हुआ है। <coughs> सॉरी, किस कारण से गांव अपनी ओर आकर्षित करता है? गांव की अगर इतनी सुंदरता होगी तो जाहिर सी बात है सभी उसकी हरियाली है, रंग बिरंगी है, शुद्ध वायु है, इसीलिए गांव हमें अपनी तरफ आकर्षित करते हैं क्योंकि वहाँ हमें शुद्धता, सौंदर्यता, सभी कुछ, खुली हवा, साफ वातावरण, ये सब मिलता है। तो इसी कारण से हम बहुत सारे लोग जो है वो गांव की तरफ आकर्षित होते हैं। गांव का हरा भरा वातावरण, चारों ओर फैली हरियाली, खेतों में लहलहाती फसलें, फल फूलों से लदी पेड़ों की डालियाँ, पक्षियों के मनमोहक आवाज तथा विविध प्रकार के नैसर्गिक सौंदर्य के कारण गांव अपनी ओर आकर्षित करता है। तो ये जितना भी प्राकृतिक सौंदर्य है जो फैला हुआ है, इसलिए गांव हमें अपनी ओर आकर्षित करता है और हम उस तरफ खिंचते हुए चले जाते हैं।
प्रश्न संख्या 11 है, कवि ने गांव के लिए कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण विश्लेषण विशेषण प्रस्तुत किया है? अब यहाँ पर देखिए कौन सा है, गांव, कवि ने गांव के लिए कौन कौन सा है, अब कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषण, सबसे जो इम्पोर्टेंट जो विशेष, विशेषण का मतलब होता है ना कि हम आ, किसी चीज़ की सुंदरता या विशेषता बताते हुए विशेष शब्दों का इस्तेमाल करें, वो विशेषण कहलाते हैं। तो यहाँ पर आपको उन्हीं विशेषणों का के बारे में बताना है। तो देखिए क्या है, कवि ने गांव को हरता जनमन कहा है क्योंकि हरियाली से भरपूर वातावरण, खेतों में लहलहाती फसलें, शुद्ध सब्जियां और फल, रंग बिरंगे फूल, विविध आकर्षक तितलियां, नीला पवित्र आकाश, प्रदूषित रहित अनुपम प्राकृतिक शोभा, नरम धूप की चमक, नैसर्गिक सुख से परिपूर्ण गांव वास्तव में सभी की अपनी ओर आकर्षित करता है। तो अब यहाँ पर जो हम ये इसके लिए जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषण प्रयुक्त किया है वो क्या है, हरता जनमन, ये विशेषण इस्तेमाल किया है। अब ये विशेषण उन्होंने इस्तेमाल क्यों किया है, इसका क्या कारण बताया? तो इन्होंने सीधे सीधे उसका कारण क्यों बताया, क्योंकि यहाँ का वातावरण ऐसा है, यहाँ की सुंदरता ऐसी है कि सभी लोग उससे आकर्षित होते चले जाते हैं। तो यहाँ पर क्या, इसीलिए हरता, हरता मतलब आकर्षित करता, जन मन यानी लोगों के मन को, ये इसे क्यों आकर्षित कर रहा है हमने आपको बता दिया, क्योंकि इतना सारा प्राकृतिक सौंदर्य वहां पर भरा हुआ है तो सभी लोग उस तरफ आकर्षित होते हैं, इसीलिए उन्होंने इस विशेषण का इस्तेमाल किया है, हरता जन मन। प्रश्न संख्या 12 है, क्या दिया गया है, gram shree kavita की प्रमुख विशिष्टताओं को स्पष्ट कीजिए। अब ये जो कविता हमारे सामने प्रस्तुत की गई है इसकी विशेषताएं क्या हैं, विशिष्टताएं मतलब इसकी जो विशेषताएं हैं वो आपको निकाल के रखनी, इस पूरी कविता की हमें बतानी है। भाव के स्तर पर gram shree kavita में सरल, सहज और सौंदर्य का स्वाभाविक चित्रण होने के कारण पाठक ग्रामीण परिवेश में विचरण करने लगता है। अब जब ये कविता हमने पढ़ी थी तो हम एक्चुअल में कहाँ पहुंच गए थे, गांव में उन खेतों के बीच पहुंच गए थे। तो ये कविता क्या है, हमको एक ऐसा ऐसी जगह की कल्पना कराती है जो वातावरण बहुत ही सुंदर है, बहुत ही साफ सुथरा है और हमें अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। तो जब ये कविता हमने पढ़ी तो अंदर से हमने ये चीज़ फील करी कि गांव का वातावरण कितना सुंदर होता है। तो इसीलिए भाव यानी कि फीलिंग के स्तर पर अगर बोलें तो ये सरल और सहज रूप से हमें गांव के प्राकृतिक परिवेश का दर्शन कराता है और अपनी तरफ गांव हमें आकर्षित करते हैं कि हमें वहां जाना चाहिए।
शब्द चित्र कल्पना को साकार रूप देने में समर्थ है, यानी कि यहाँ पर कवि ने शब्दों के माध्यम से जो चित्र उकेरा है उसमें उन्होंने पूरी सफलता पाई है। यानी कि जो शब्द के माध्यम से वो हर एक, जैसे फूल हो, आपका क्या कहते हैं हरियाली की सुंदरता हो, कुछ भी हो, सब कुछ को उन्होंने इतना सजीव हमारे सामने कर दिया है कि जैसे लग रहा है वो शब्दों के माध्यम से ऐसा सजीव किया है कि हमारे सामने पूरा एक चित्र बना दिया है। तो इसीलिए उसको क्या बोला है, शब्द चित्र को बनाने में संपूर्ण रूप से वो सफल हुए हैं। विभिन्न अलंकारों और कुशलतापूर्ण पूर्वक प्रयोग किया गया है। इसमें बहुत सारे अलंकार हैं, आपने देखे रूपक अलंकार है, उपमा अलंकार है, मानवीयकरण अलंकार है, इन सभी अलंकारों का भी बखूबी इस्तेमाल किया गया है, जिससे प्रकृति व ग्रामीण परिवेश के चित्र हमारी आंखों के सामने साकार होते हैं। अब इन अलंकारों को इतनी अच्छी तरीके से इस्तेमाल किया गया है कि जिनको हम महसूस भी कर पा रहे हैं और अपनी आंखों के सामने देख भी पा रहे हैं। इतना सुंदर तरीके से ये कविता प्रस्तुत की गई है। प्रश्न संख्या तेरह है, क्या है? gram shree kavita के आधार पर गांव के सौंदर्य की कुछ विशेषताएं लिखिए। अब देखिए, हम शुरू से गांव के सौंदर्य की विशेषता के बारे में बात करते आ रहे हैं। गांव में ये होता है, वो होता है, बस उसी विशेषता को आपको यहाँ पॉइंट्स में लिख देना है। हम्म, कैसे लिखेंगे देखिए, gram shree kavita में गांव के सौंदर्य की निम्न विशेषताएं उल्लेखनीय हैं। अब क्या क्या विशेषताएं सामने निकल कर आई हैं देखिए। गांव में चारों ओर फैली हरियाली अत्यंत मनमोहक है। जो चारों तरफ हरियाली पहनी, फैली हुई है वो मनमोहक, यानी कि हमारे मन को मोह लेने वाली है। इतनी सुंदर यहाँ पर चित्रण किया गया है सुंदरता का। विभिन्न प्रकार के फूलों ने वातावरण को रंगीन और मादक बना दिया है। गांव मरकत के खुले डिब्बे सा नजर आता है। अब इतने तरह तरह के रंग बिरंगे फूल खिले हुए हैं, एक तो वो सुगंधित हैं। अब फूल जो कविता में खिले हैं वो हमें सुगंध नहीं दे रहे हैं, ध्यान रखिए, हम सिर्फ उसको इमेजिन कर पा रहे हैं। तो जब हम कह रहे हैं कि इतने तरह के फूल खिले हैं तो जाहिर सी बात है इनमें सुगंध होगी, तो वो सुगंध को हम महसूस कर पा रहे हैं। और दूसरा मादकता, यानी कि उन सभी को देखकर हमारे अंदर एक नशा सा आ रहा है। किस चीज़ का नशा है? वो सुंदरता को देखने का नशा है। इसीलिए उसको कवि ने क्या बोला है, मरकत के खुले डिब्बे, यानी मरकत यानी कि विभिन्न प्रकार के जो आभूषण होते हैं उनसे भरा जो डिब्बा होता है। उसी तरह पृथ्वी इतने तरह तरह के फूलों से सजी है रंग बिरंगी, तो वो भी उस जो है विभिन्न कीमती पत्थरों से सजी हुई मानित पड़ रही है। अरहर और सनई की फलियों से आती ध्वनि धरती को करधनी सी लगती है। यानी कि अब अरहर और सनई में जो दाने आ गए हैं वो जब हवा के कारण हिल रहे हैं तो उनसे जो छुन-छुन की आवाज़ आ रही है तो जैसे लग रहा है पृथ्वी ने नह करधनी बांधी हुई है। जैसे एक औरत जो है कमर पेटी करधनी बांधती है और चलती है तो छुन छुन की आवाज़ आती है ना, उसी तरह हवा के कारण हिलते हुए अरहर और सनई के पेड़ भी वैसी ही आवाज़ कर रहे हैं।
धरती से झांकती पीली सरसों ने भी वातावरण को सुंदर बना दिया है। अब क्या है, सरसों जो है वो उगाई है और उसके ऊपर पीले पीले फूल खिल गए हैं, जिसके कारण धरती बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है, जैसे उसने लग रहा है बासंती साड़ी पहनी हुई है और साथ ही साथ पूरे वातावरण में तैलाख्य गंध फैली हुई है। प्रश्न संख्या चौदह है, पंत जी की प्रकृति का सुकुमार कवि क्यों कहा गया है? आप सुमित्रा नंदन पंत की जितनी भी कविताओं को पढ़ोगे उसमें प्रकृति का बहुत ही सुंदर चित्रण है, क्योंकि वो एक्चुअल में जो है प्रकृति से बहुत ज़्यादा प्रेम करते रहे हैं और उसके पोषक रहे हैं, तो इसलिए उनकी कविताओं में आप प्रकृति का बहुत ही बेहतर सुंदर चित्रण देखेंगे। पंत जी ने प्रकृति को कोमल और सुंदर रूप का चित्रण बहुत खूबसूरती और बारीकी से किया है, इसीलिए पंत जी को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। वे प्रकृति के प्रत्येक रूप के लिए अत्यंत कोमल और नए शब्दों का प्रयोग करते हैं। वो ऐसे कवि हैं कि प्रकृति को हमें हमारे सामने ऐसे प्रस्तुत करते हैं, शब्दों के माध्यम से ऐसे प्रस्तुत करते हैं जैसे लगता है वो हमारे सामने सजीव है, और उन उसकी विशेषता बताने के लिए ऐसे ऐसे शब्द, ऐसे ऐसी चीज़ों की उपमा देते हैं कि हम उसको वाकई में महसूस कर पाएं। जैसे कि अब यहाँ पर उन्होंने कैसे दिया, सनई और अरहर के पेड़ों से बजती हुई आवाज़ को उन्होंने कैसे बताया, कमर पेटी के हिसाब से बताया। तो जैसे बताया धरती को नायिका बताया और उसकी कमर पेटी क्या है, ये सनई और अरहर के पेड़। तो कितनी अच्छी, मतलब जो चीज़ हम लोग सोच नहीं सकते उन्होंने इतनी प्यारी प्यारी उपमाएं दी हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह है, पंत जी ने ग्रामश्री कविता में गांव की प्राकृतिक सुंदरता का वर्णन किया है। ये तो सब हम लोगों ने देखा ही। गांव की प्राकृतिक सुंदरता के अतिरिक्त और कौन-कौन सी चीजें हैं जो आपको प्रभावित करती हैं, किन्हीं दो का उल्लेख संक्षेप कीजिए। तो गांव की सुंदरता ने तो हमें प्रभावित किया, इसके अलावा और क्या चीजें हैं जिसने हमें इस कविता में जो है बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। तो कोई दो चीजें आपको निकाल के रखनी, लेकिन गाँव की सुंदरता से अलग। देखिए क्या है, गांव की प्राकृतिक सुंदरता के अतिरिक्त हमें वहां का पारस्परिक प्रेम एवं सहयोग युक्त सामाजिक जीवन तथा गांवों में मनाए जाने वाले लोक पर्व एवं विभिन्न प्रकार के उत्सव भी प्रभावित करते हैं। तो गांव में सिर्फ प्राकृतिक सौंदर्य नहीं होता, लोग आपस में इतना ज़्यादा मिलजुल कर रहते हैं और साथ ही साथ क्या करते हैं, वो जो है एक दूसरे से उनका जो प्रेम होता है वो भी बिना किसी स्वार्थ के होता है। तो ये गांव की जो चीज़ें होती हैं वो हमें बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं। आप लोग देखेंगे कि लोग आपस में इतने ज़्यादा बाउंड होते हैं कि जैसे हम लोग यहाँ एक पड़ोस से दूसरे पड़ोस में हमें पता नहीं होता क्या हो रहा है, लेकिन यहाँ तो एक दूसरे पड़ोस में इतनी ज़्यादा नज़दीकियाँ होती हैं कि वो लोग सब कुछ जानते हैं, एक परिवार की तरह होते हैं।
गांव के लोग एक दूसरे से मिलजुल कर एक दूसरे की ज़रूरतों तथा सुख दुख के भागीदार एवं सहयोगी बनकर रहते हैं। तमाम विरोधी जीवन स्थितियों के उत्पन्न होने के बावजूद गांव सामाजिक सौहार्द के उदाहरण बने हुए हैं। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बताया कि वो सभी आपस में सुख दुख के भागीदार होते हैं, हर चीज़ मिल बांट कर करते हैं। किसी को तकलीफ है तो पूरा गांव खड़ा होता है, खुशी होती है तो पूरा गांव सम्मिलित होता है। तो वही उन्होंने बोला कि एक दूसरे का जहाँ भागीदार होते हैं वो वहीं पर मुसीबतों में हर तरह से सहयोग भी करते हैं। तो ये सारी तमाम चीज़ें जो हैं हमें शहरों में देखने को नहीं मिलती है, लेकिन गांव में ये चीज़ें हमें पूरी तरीके से देखने को मिलती है। तो गांव की ये सारी चीज़ें हमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं। तो ये हो गया यहाँ पर। अब ये पूरा पार्ट हमने आपके लिए ख़त्म किया, तो आपको समझ में आ गया कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो आप इसी तरीके से तैयार करोगे। देखो, कवि के बारे में भी पूछ लिया, कविता के बारे में भी बहुत क्वेश्चन पूछ लिए, किसी भी पंक्ति का आशय भी पूछ लिया, अर्थ भी पूछ लिया, आपके अपने मत भी पूछ लिए, सब चीज़ें आई ना। तो इसी तरीके से बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। बस ये है कि आप जितना आप सोच सकते हो उतना अपने आप को सोचो और करने की कोशिश करो। तो सही सही मायने में आप कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, आप आंसर आराम से तैयार कर लोगे, ठीक है ना। तो अभी आगे और भी चैप्टर है ना, तो जल्दी लेकर आती हूँ उसके लिए। Thank you for watching, bye bye.